विंटर आ गई है और विंटर के साथ साथ हमें बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जैसे hair fall, dandruff and many more. तो आज मैं आप लोगों के साथ विंटर के कुछ यूजफुल Beauty hacks बताने वाली हूँ जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। So
Hello, welcome back to my channel guys. I hope आप लोग सभी अच्छे होंगे और खुश होंगे। जो मेरे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए और नीचे जो बेल आइकन है उसे हिट करना मत भूलिएगा।
वन है ये एक Makeup रिमूवल का बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है। I sure आप सभी लोग करते होंगे दोस्तों। कुछ लोग सोचते हैं कि डबल क्लींजिंग का मतलब दो बार फेस वॉश करना होता है, बट ऐसा नहीं है। इसमें हम लोग पहले स्टेप में ऑयल वेस्ट क्लींजर से यूज करते हैं और अपने फेस से Makeup को क्लींजर के द्वारा रिमूव करते हैं। और गाइज आपको अपने फेस से सनस्क्रीन रिमूव करके ही सोना चाहिए। मैं यूज कर रही हूँ कॉस्मेटिक जेंटल स्किन क्लींजर, ये सेटाफिल का ड्यूप है और काम भी बिल्कुल ऐसा ही करता है। इसे यूज करना बहुत ज्यादा आसान है। इसे डायरेक्ट क्लींजर को अपने फेस पे अप्लाई करना है और सर्कुलर मोशन में मसाज करना है। आप नोटिस करेंगे कि ये आपके Makeup को धीरे-धीरे रिमूव कर रहा है और फिर कोई भी टिश्यू या कपड़ा लेकर इसे अच्छे से पोंछ ले। जो भी एक्सेस डर्ट एंड ऑयल होगा वो सब निकल जाएगा, फेस डीप क्लीन हो जाएगा और आप लोग देख सकते हैं कि कितना ज्यादा डर्ट निकला। सेकंड, आपको नॉर्मल फेस वॉश यूज करना है जिसे रेगुलर बेस पे यूज करते हो। मैं यहाँ यूज कर रही हूँ lotus white glow face wash. अगर आप लोग अफोर्डेबल के साथ साथ कुछ अच्छा ढूंढ रहे हैं then ये फेस वॉश अच्छा ऑप्शन है। एंड गाइज ये सब स्टेप मिस करना मतलब अपने फेस पे एक्ने एंड ब्रेकआउट को इन्विटेशन देना। आप मेक श्योर कर रहे हैं कि आप अपने फेस को डबल क्लींस करके ही सोए। टिप नंबर टू है Face pack. Face pack को प्रिपेयर करने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। ग्राम फ्लोर जो होता है वो हमारे फेस के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। सेकंड, आपको टर्मरिक का यूज़ करना है। मैं यहाँ नॉर्मल वाला यूज़ कर रही हूँ जो हर किचन में पाया जाता है। एंड थर्ड, आपको ऐड करना है हनी। सारे के सारे प्रोडक्ट नेचुरल है और बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। आपको अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर लेना है और इससे आपके फेस पे बहुत ज़्यादा प्यारा सा ग्लो आएगा। एंड आपको वीक में एक से दो बार Face pack का यूज़ करना है। ये अंदर से ग्लो देगा एंड एक्सफ्लॉइटिंग प्रॉपर्टीज के कारण फेस के सारे डेड सेल्स को रिमूव भी कर देगा। इसका मेन इंग्रेडिएंट है बेसन, जिसमें होता है एक्सफ्लॉइटिंग प्रॉपर्टीज जो हमारे फेस के डेड सेल्स स्किन को रिमूव करता है और हमारे कॉम्प्लेक्शन को स्मूथ एंड ब्राइट बनाता है। सेकेंड इंग्रेडिएंट है टर्मरिक। इसके अंदर होता है करक्यूमिन जो हमारे एक्सफ्लॉइटेड स्किन को कम करती है एंड स्वेलिंग को रिड्यूस करती है, dark spot and hyper pigmentation को ब्राइट करती है। थर्ड होता है हनी, ये आपके फेस को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज रखेगी। एंड गाइज इसे आपको छोड़ देना है दस से पंद्रह मिनट तक। उसके बाद आपको गीला कपड़ा चाहिए एक और अपने अच्छे से भिंगा लीजिए और उसके बाद फेस को अच्छे से वाइप कर दीजिए और बहुत ही अच्छे से रिमूव हो जाएगा।
एंड गाइस विंटर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है फटे होठ एंड ड्राई लिप्स जो देखने में बहुत ज़्यादा ही गंदे लगते हैं सो डोंट वरी इसके लिए भी आपको चाहिए राइस फ्लोर यानी कि चावल का आटा एंड हनी एंड कॉफ़ी ये तीनों के तीनों इंग्रेडिएंट बहुत ही आसानी से आपको किचन में मिल जाएंगे। एंड ये बहुत अच्छे हैं, ये आपके लिप्स को एक ही स्क्रब में अच्छे से पिंक कर देगा। ये लिप्स को हील करता है एंड हनी हमारे लिप्स को हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है। बहुत ही अच्छे से इसे अपने लिप्स पे अप्लाई करना है और पाँच मिनट तक स्क्रब करना है, फिर रिमूव कर ले। एंड गाइस हम लोग अपने फेस एंड हेयर के लिए तो बहुत कुछ करते हैं बट लिप्स इग्नोर कर देते हैं। अब नहीं, ये सिंपल स्टेप यूज करके आप मेरी तरह सुंदर लिप्स पा सकते हैं। और अच्छा होगा अगर आपके पास पुराना सॉफ्ट टूथब्रश है तो इसे अपने लिप्स पर ऐसे स्क्रब करना है जैसे मैं यहाँ करके दिखा रही हूँ। उसके बाद आप देखेंगे कि आपके लिप्स बहुत ज़्यादा स्मूथ एंड प्लम्पी सा हो गया है। एंड गाइस अगर रेगुलर बेसिस में कुछ यूज़ करना चाहते हो तो पहले अपने फेस का पीएच लेवल को बैलेंस करना है। उसके लिए कोई भी फेस टोनर या रोज़ वाटर भी चलेगा। मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ टोनर और इसे यूज़ करना मेरा सबसे फेवरेट स्टेप है। एंड सेकंड स्टेप है गाइज मॉइस्चराइजर का। आपको कोई भी मॉइस्चराइजर यूज़ करना है और इसे मिस नहीं करना है, चाहे आपकी स्किन टाइप कुछ भी हो, ऑयली कॉम्बिनेशन या ड्राई, ये स्टेप एकदम मिस नहीं करना है। मेरे पास दो मॉइस्चराइजर है, पहला है एमोलिन एंड दूसरा है आयुर का मॉइस्चराइजिंग। मैं मॉर्निंग में एमोलिन मॉइस्चराइजर यूज़ करती हूँ क्योंकि ये लाइट वेट है और स्किन को डार्क नहीं करता, और रात को आयुर मॉइस्चराइजर क्योंकि ये हैवी क्रीम है और ऑयली होने के कारण मेरे स्किन को अच्छा से नरिश करता है। अब मैं यूज़ करूँगी वैसलीन, जिसे आप पेट्रोलियम जेली भी बोलते हैं। ये बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और लिप्स को हाइड्रेट के साथ रेगुलर भी बनाती है और पिंक करती है। एंड गाइस आप लोग बोलते हैं कि darkcircle के लिए भी कुछ बताओ, इसके लिए मैं यूज़ करती हूँ इसके फेस सीरम, जो मेरे फेस को बहुत ज़्यादा अच्छे से हाइड्रेट करता है और इसे लगाकर मैं अपनी स्किन पे थोड़ी बहुत मसाज भी करती हूँ जिससे मेरी स्किन टाइट रहे और मेरे फोरहेड पे जो भी फाइन लाइन है वो गायब हो जाए। अब बात कर लेती हूँ कुछ हेयर प्रोडक्ट के बारे में भी। हेयर प्रोडक्ट में मेरे पास दो प्रोडक्ट है, पहला है हेयर मास्क और दूसरा है केटोमैक की शैम्पू। मैं हेयर मास्क को तब यूज़ करती हूँ जब मेरा हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई होता है और केटोमैक शैम्पू को यूज़ करती हूँ जब मेरे हेयर पे बहुत ज़्यादा डैंड्रफ शो होता है। अगर मैं केटोमैक शैम्पू लगा रही हूँ तो मेरे डैंड्रफ इस हफ्ते के ही अंदर ही मेरे सारे डैंड्रफ चले जाते हैं और मेरी स्कैल्प वापस से पुरानी जैसी और अच्छी हो जाती है और ये मेरे हेयर को बहुत ज़्यादा हेल्दी भी बनाता है।
आई होप आपको ये वीडियोस बहुत ज़्यादा अच्छी लगी हो और अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल है आप लोगों के लिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक टाटा!